Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है आशीष और आप लोग देख रहे हैं पावर ऑफ ट्रेडिंग स्टॉक। तो चलिए दोस्तों, हम लोग देखते हैं जो कल Nifty और Bank Nifty का किस तरह से कामकाज रह सकता है, कैसे मोमेंटम कर सकता है, हम लोगों को क्या करना चाहिए और हम लोग उसको कैसे ट्रेड कर सकते हैं, अपना ट्रेड कैसे प्लान कर सकते हैं। और साथ ही साथ हम लोग कुछ स्टॉक्स को भी देखेंगे जो कि एक अच्छे लेवल पे है। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, जिससे आप लोगों को काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। जो भी मेरे एक्सपीरियंसेस हैं, जो भी मेरे लर्निंग्स हैं, मैं वो सारे इस वीडियो में बताता हूँ। तो आप लोग इसको अगर लास्ट तक देखेंगे तो आप लोगों को भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले अगर Nifty में देखेंगे, Nifty में कल हम लोगों ने डिसाइड किया था जो ये एक लेवल है, अगर 15800 के ऊपर Nifty खुलता है तो Nifty को ऊपर जाना चाहिए। अगर आज आप देखेंगे तो Nifty गैप अप ओपनिंग हुआ और गैप अप ओपनिंग होने के बाद ये ऊपर गया, बट उसके बाद ये एक रेंज में ट्रेड करने लगा। अगर आप प्रिसाइजली इस रेंज को देखेंगे तो अगर मैं इस लाइन को हल्का और ऊपर मूव कर दूं तो ये कुछ आपको पचास पॉइंट के रेंज में जो है Nifty आज पूरे दिन भर कामकाज किया है। ये ओपन गैप अप जरूर हुआ, लेकिन उसके बाद जो है ये बिल्कुल एक रेंज में, इस रेंज में ही काम किया है, इसी रेंज में ये काम किया है। तो अब अगर अब कल Nifty दो पॉसिबिलिटी है, या तो Nifty एक बार नीचे आके इससे जो मूविंग एवरेज है जो कि एक ट्रेंड लाइन की तरह भी सपोर्ट कर रहा है इस Nifty के मूवमेंट को, इसको टच करके फिर ये ऊपर जाए, या फिर अगर एक और चीज़ ये हो सकता है जो Nifty कुछ फ्लैट खुले, कुछ इसी रेंज में खुले और ये फर्स्ट आवर में ही ऊपर की ओर निकल जाए, या फिर Nifty कल फिर से गैप अप करके ऊपर निकल जाए। तो हम लोगों को देखते हैं जो कल Nifty किस तरह से आपको ऊपर जाता है। आज Bank Nifty भी बुलिश हो गया है तो, और अभी Bank Nifty में आज अच्छा मोमेंटम हुआ था, तो कल हम लोग देख सकते हैं जो Bank Nifty किस तरह से कामकाज करेगा। अभी Nifty में ज़्यादा मोमेंटम नहीं हो रहा है, Nifty को फार्मा संभाले हुए है और IT sector भी संभाले हुए है, और सब सेक्टर से इतना अच्छा सपोर्ट नहीं मिल रहा है। एक एफएमसीजी में अच्छा मूवमेंट हो रहा है, बट Bank Nifty ने आज हल्का थोड़ा बहुत सपोर्ट किया, बट फिर भी वो एक रेंज में रहा। तो कल अगर Nifty फ्लैट खुल के ऊपर निकलता है तो Nifty में अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है, या फिर Nifty एक बार नीचे आके इस मूविंग एवरेज जो कि एक ट्रेंड लाइन की तरह भी काम कर रहा है, इसके सपोर्ट से ये ऊपर की ओर निकले तो फिर एक अच्छा मोमेंटम हो सकता है, एक फ्रेश मोमेंटम देखने को मिल सकता है।
तो देखते हैं जो कल Nifty कहाँ ओपन होता है, फिर हम लोग उस हिसाब से ट्रेड को प्लान करेंगे। दूसरा हम लोग देखते हैं Bank Nifty. Bank Nifty अगर हम देखेंगे तो Bank Nifty हम लोगों ने सोचा था जो अगर इस लेवल से ये कहीं गिरेगा तो हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देखेंगे, बट अगर आप इसको नॉर्मल कैंडल में देखेंगे तो ये, ये भी गैप अप ओपन हुआ और ऊपर के साइड ही निकल गया। फर्स्ट कैंडल में ये नीचे आने की कोशिश किया बट नीचे आया नहीं और ये ऊपर निकल गया। अब अगर Bank Nifty में अगर मैं इस चार्ट को हल्का सा जूम आउट करूँ तो आप लोग को एक रेंज दिख, दिख रहा होगा, और नहीं दिख रहा तो मैं ड्राइंग के थ्रू दिखा देता हूँ। जो एक इस रेंज में Bank Nifty काफ़ी ज़्यादा रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। तो कल अब इस रेंज में ये जो रेंज है ये Bank Nifty के लिए काफ़ी क्रूशियल हो जाता है। जो अगर कल इस रेंज में खुल के कल या तो Bank Nifty इस रेंज में खुल के और फिर जो है ऊपर की ओर निकलता है तो फिर हम लोग Bank Nifty में एक अच्छा मोमेंटम देख सकते हैं, या फिर एक दो दिन और हॉल्ट करके फिर अगर बैंक एक दो दिन और अगर हॉल्ट करता है इसी रेंज में और फिर अगर Bank Nifty ऊपर की ओर ब्रेक करता है तो फिर एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। Bank Nifty हम लोग के सेटअप के अनुसार भी जो है बुलिश हो चुका है, बट अभी हम लोग इसको ट्रेड नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगर आप ये देखेंगे 200 पॉइंट का जो ये रेंज है पैंतीस तीन सौ से पैंतीस पाँच सौ, इस रेंज में ये काफ़ी ज़्यादा रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। तो ये एक तरह से हम लोगों के लिए नो ट्रेडिंग जोन है। अगर इसके ऊपर Bank Nifty निकलता है तो फिर हम लोग ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। फिर हम लोग देखेंगे जो Bank Nifty में किस तरह से हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। तो आप लोग भी वेट कर सकते हैं जो क्योंकि इस रेंज में काफ़ी ज़्यादा Bank Nifty को रेसिस्टेंस मिल रहा है। तो इस रेंज को अगर एक बार Bank Nifty क्रॉस करके ऊपर निकलेगा या फिर अगर एक दो दिन हॉल्ट और यहीं कर जाता है तो फिर एक और काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो हम लोग देखते हैं जो कल Bank Nifty कहाँ ओपन होता है और फिर किस हिसाब से जो है हम, हम लोग जो है ट्रेड को प्लान करेंगे, जो किस हिसाब से Bank Nifty ओपन होके मूवमेंट करता है तो फिर उस हिसाब से देखेंगे। अब चलिए स्टॉक्स में बात करते हैं। सबसे पहला जो स्टॉक है विप्रो। विप्रो में अगर देखेंगे तो विप्रो जो है काफ़ी अच्छा मोमेंटम कर रहा है। मूविंग एवरेज के सपोर्ट से ये अगर देखेंगे तो प्रीवियसली पहले भी ये नीचे आया, फिर ये ऊपर गया और मूविंग एवरेज के सपोर्ट से बार-बार ऊपर जा रहा है। और विप्रो के लिए आज भी मैंने दिया था बट आज इसने मौका नहीं दिया। अब ये आज जो लास्ट के सेशन में ये मूविंग एवरेज के पास आके और यहीं पे हॉल्ट कर रहा है। अब अगर ये कल के सेशन में यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करता है मूविंग एवरेज के सपोर्ट से तो फिर ये एक अच्छा ट्रेड हो जाएगा, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो प्रीवियसली भी ये इस लाइन को लेके सपोर्ट कर रहा है, तो ये हम लोगों के लिए एक अच्छा कन्फ्लुएंस हो जाता है। जो इसी लाइन के सपोर्ट से ये फिर ऊपर की ओर निकलेगा तो हम लोग इसको बाई करने के लिए देखेंगे और आपका स्टॉप लॉस जो है इस लाइन के नीचे रहेगा, तो ये एक अच्छा ट्रेड हो सकता है। दूसरा है टीसीएस। टीसीएस भी अगर आप देखेंगे तो प्रीवियसली ये भी जो है इसके सपोर्ट से जो आपको एक मिनट, मैं अगर ड्राइंग के थ्रू आपको दिखाऊं तो ये इसके सपोर्ट से ये भी ऊपर की ओर निकला, फिर हॉल्ट किया यहाँ पे, फिर इसने एक ऊपर की ओर मूवमेंट किया और फिर जो है यहाँ से ये हॉल्ट कर रहा है। और आज के सेशन में देखेंगे तो लास्ट में ये मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे है। अब कल अगर ये फिर यहाँ से मूविंग एवरेज के सपोर्ट से ऊपर जाने की कोशिश करता है तो फिर हम लोग इसमें एक फ्रेश मोमेंटम देख सकते हैं और हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं। आपका स्टॉप लॉस जो है इस लाइन के नीचे रहेगा और सॉरी इस, आपका स्टॉप लॉस जो है यहाँ कहीं रहेगा और आपका जो है target one, one is to one point five का रहेगा मिनिमम, और उसके ऊपर जो है आप धीरे धीरे जिस हिसाब से अपने पोजीशन को मैनेज करें तो हम लोग इसको भी एक ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। तीसरा स्टॉक है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स में भी अगर आप देखेंगे तो ये भी इस, ये भी अगर आप देखेंगे तो मूविंग एवरेज के सपोर्ट से ऊपर जा रहा है और बार-बार फिर से आके मूविंग एवरेज को टच कर रहा है। ये, ये कुछ इस रेंज में है, फिर ये नीचे आया और फिर ये ऊपर गया और अभी जो है ये मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे है। तो कल अगर ये फिर यहाँ से ऊपर जाता है तो हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं और हम लोगों का स्टॉप लॉस जो है इसी लाइन के नीचे रहेगा। और अगर ये फ्रेश मोमेंटम ये फिर से स्टार्ट कर सकता है क्योंकि मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे और इससे पहले भी ये मूविंग एवरेज के सपोर्ट से ऊपर की ओर गया है, तो कल हम लोग इसको भी बाई करने के लिए देख सकते हैं। एक और स्टॉक है इंडस इंड बैंक। इंडस इंड बैंक के मैंने, मैं क्यों चुना हूँ मैं बताऊँ। अगर आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा तो अभी मैं ड्राइंग करता हूँ फिर आप लोगों को दिखेगा। ये इस रेंज में कंसोलिडेट कर रहा था। अगर आप देखेंगे तो ये कुछ इस, इस रेंज में nine eighty nine ninety two one zero three zero के रेंज में काफ़ी दिनों से ये कंसोलिडेट कर रहा था। ऑलमोस्ट ये मिड मई से ही इस रेंज में कंसोलिडेट कर रहा था। और अगर आप देखेंगे तो चार्ट पे आपको दिख रहा होगा जो एक ब्रेकआउट हुआ है और ब्रेकआउट का रिटेस्ट भी हो गया है। अगर आप देखेंगे तो इसने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट का फिर रिटेस्ट हुआ है। तो कल अगर ये इसके ऊपर निकलता है और हम लोगों के मूविंग एवरेज के सेटअप के अकॉर्डिंग भी ये बुलिश है, तो अगर ये कल यहाँ से सपोर्ट लेके फिर ऊपर की ओर निकलता है तो हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। आपका स्टॉप लॉस जो है वो इस लाइन के नीचे रहेगा और यहाँ से ये सपोर्ट लेके ऊपर निकलेगा तो फिर हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। तो आप लोग इसको भी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। काफ़ी लंबे समय के बाद एक कंसोलिडेशन के बाद जो है ये स्टॉक ऊपर की ओर निकला है, तो हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। अब एक और स्टॉक है S C L tech. S C L tech भी काफ़ी अच्छे से ये कंसोलिडेट करके और मूविंग एवरेज के सपोर्ट से बार-बार ये ऊपर की ओर जा रहा है।
यहाँ पे एक टाइम यहाँ पे इसने टच किया, फिर बाउंस बैक किया, फिर यहाँ पे टच किया, यहाँ बाउंस बैक किया और फिर एक बार जो है ये मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे है। और अगर आप देखेंगे तो आज ये कुछ इस यहीं पे जो है एक रेंज में ट्रेड किया है लास्ट के ऑलमोस्ट जो है वन एंड हाफ आवर या टू आवर में आप बोले तो यहीं पे ट्रेड किया है। तो कल अगर ये फिर यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर निकलेगा और अगर आप देखेंगे तो मैं अगर ड्राइंग के थ्रू दिखाऊं तो आपको यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी दिख रहा होगा, ये कुछ ऐसा ट्रेंड लाइन भी दिख रहा होगा। तो ये एक अच्छा कन्फ्लुएंस हो जाता है जो मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे भी है और एक ट्रेंड लाइन की तरह भी मूविंग एवरेज काम कर रहा है। तो अगर इसके सपोर्ट से ये फिर ऊपर की ओर निकलता है तो हम लोग इसको भी ट्रेड करने के लिए कल देखेंगे, बाई साइड के लिए देखेंगे। और लास्ट एक स्टॉक है डिवीज लैब। डिवीज लैब भी अगर आप देखेंगे तो ये कंटिन्यूस जो है मूविंग एवरेज के सपोर्ट से एक बार यहाँ पे इसने ऊपर ऊपर गया, फिर यहाँ पे ये सपोर्ट लिया और फिर देखेंगे तो ये मूविंग एवरेज के यहाँ पे सपोर्ट पे है और लास्ट के लास्ट वन आवर में ये यहीं पे कंसोलिडेट किया है। तो कल अगर ये इस लेवल के ऊपर रहता है तो फोर थ्री डबल जीरो एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, राउंड नंबर है, और उसके ऊपर ये अगर मूविंग एवरेज के ऊपर क्रॉस करके ट्रेड करता है तो फिर हम लोग इसको भी बाई करने के लिए देख सकते हैं। और ये आज और एक चीज़ ये ध्यान रखिएगा, जो डिवीज लैब जो है वो थर्टी मिनट के चार्ट पे है, तो इस ये एक ऐसा है जो इस पर टारगेट थोड़ा इसका बड़ा होगा, स्टॉप लॉस भी इसका बड़ा है, ऑलमोस्ट फिफ्टी पॉइंट के आसपास का इसका स्टॉप लॉस है और इसका टारगेट भी ज़्यादा बड़ा होगा, तो आप लोग उस हिसाब से ट्रेड कीजिएगा। ये थोड़ा ज़्यादा लंबा जा सकता है ये ट्रेड, चार पाँच दिन के लिए ये ट्रेड होल्ड करना पड़ सकता है, तो उस हिसाब से आप लोग इसको प्लान कीजिएगा, तो ये भी एक अच्छा रिवॉर्ड दे, देगा। ये ऑल अगर ऊपर में आप देखेंगे तो ये यहाँ पे ऑलरेडी दो बार टच कर चुका है four four double zero level को, तो अगर ये एक बार फिर से थर्ड टाइम टच करने जाता है तो काफ़ी फेयर चांस रहेगा जो ये ऊपर की साइड और ब्रेकआउट कर दे और अच्छा टारगेट और देखने को मिल सकता है। तो हम लोग कल इन सब स्टॉक्स को देखेंगे, वॉच करेंगे और जिसमें भी एंट्री मिलेगा उसमें हम लोग एंट्री करेंगे। आशा करते हैं आप लोगों को लॉजिक क्लियर हो रहा होगा। अगर लॉजिक नहीं क्लियर हो रहा है जो हम लोग क्यों स्टॉक को ले रहे हैं, और अगर और कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, तो हम लोग उसके ऊपर भी क्लियर करने की कोशिश करेंगे। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, जिससे आप लोगों को डेली नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।